Hello everyone, my name is Yatharth Sharma and BARC मैंने कैसे क्रैक किया है उसकी स्ट्रेटजी के बारे में एक वीडियो बनाया था। काफ़ी लोगों ने देखा, काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स आया एंड कुछ लोगों के कॉमन डाउट्स जो मुझे मिले देखने को, जो कि कमेंट्स में भी हैं और Telegram वगैरह पे भी लोगों ने पूछा, अलग से भी पूछा। तो वो तीन दो तीन डाउट्स है मेनली, उनको मैं एक छोटे से वीडियो में कवर कर रहा हूँ, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं हम वेस्ट करेंगे, डायरेक्टली डाउट देखते हैं। एक डाउट जो आया सबके मन में, वो एक तो फॉर्म में से रिलेटेड था कि फॉर्म में ऑप्शन दिया हुआ है सर कि, कि आप Gate से सेलेक्ट होना चाहते हो या BARC के एग्ज़ाम से या फिर दोनों से, तो सर क्या सेलेक्ट करें? दोनों सेलेक्ट करिए। देखिए, अगर आप Gate से सेलेक्ट हो जाते हैं बहुत अच्छी बात है, BARC के एग्ज़ाम से भी हो जाते हैं और अच्छी बात है, और दोनों में से एक से हो रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, कोई आपको इस बेस पे जज नहीं करेगा वहाँ पर कि आप Gate से आए हैं या BARC के एग्ज़ाम से आए हैं, ठीक है। बिल्कुल ध्यान रखिएगा, कोई वहाँ पे आपसे पूछेगा भी नहीं कि आप कहाँ से सेलेक्ट होके आए हैं, है ना, ठीक है। Gate में अगर ज़्यादा अच्छी रैंक है, जैसे टॉप टेन में हो, फिफ्टी में हो, तो बात हो जाएगी, लेकिन वो अफेक्ट नहीं करेगा आपके इंटरव्यू को वहाँ पे, है ना। तो दोनों को सेलेक्ट करिए ताकि आपका सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट रहे, ठीक है। आपका Gate स्कोर लो है तो दिक्कत नहीं है, अगर उनको पता भी लगता है आपका Gate स्कोर लो है, उनको नहीं मतलब है, है ना, इंटरव्यू में नहीं मतलब है, उनको सिर्फ इतना मतलब है कि आपको टेक्निकल पार्ट जो आप, वो आपसे जानना चाहता है, वो आप जानना चाहते हैं, वो आपको आता है या नहीं आता, ठीक है। तो एक कन्फ्यूजन तो ये ख़त्म हो गया। इसके अलावा हाँ, दूसरा कन्फ्यूजन क्या था? दूसरा कन्फ्यूजन है, बहुत सारे लोग इसको कंपेयर करें कि सर Gate के कंपेयर में टफ है या इजी है। देखो, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन दो टाइप के होते हैं। मैंने एक बार यूट्यूब चैनल पे एक बार बताया भी था, Unacademy अकॉर्ड पे जब मैंने एक सेशन लिया था कि एक तो क्वालिफाइंग एंड एक आपका होता है जिसमें आपको एक तो क्वालिफाइंग एग्जाम होता है जिसमें एक पर्टिकुलर मार्क्स होते हैं कि 25 मार्क्स आप लाओगे, कोई भी लाएगा वो क्वालिफाई हो जाएगा। एक होता है कि जिसमें आपको रिजेक्शन ज़्यादा किया जाता है, जैसे हंड्रेड में सिर्फ दो ही लोगों को लेना है, वो कितने ही मार्क्स लाएं, अगर दो लोग सिर्फ पचास ही मार्क्स ला पा रहे हैं तो कट ऑफ पचास हो जाएगी, ज़्यादा ला पा रहे हैं ज़्यादा हो जाएगी। तो देखिए, BARC सेलेक्ट करता है कुछ स्टूडेंट्स को, जैसे सात सौ या आठ सौ का वो इंटरव्यू लेता है Mechanical में, है ना। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि Gate से टफ है या इजी, आप कंपेयर कर सकते हैं कि पैटर्न कैसा है, ठीक है, क्योंकि टफ इजी कुछ नहीं होता है। एक्चुअली एक तो ये देखना होगा आपको कि आपको आना कितने लोगों में, ठीक है। दूसरी बात, प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या है उसके लिए, बस इतना ही, ठीक है। वो कौन से किन से एग्ज़ाम से टफ है, किससे नहीं है, वो मैटर नहीं करेगा, है ना, ठीक है। एंड हाँ, अंतर ये है, बेसिकली अंतर जो मैं बता दूं कि Gate एग्ज़ाम में ज़्यादा टाइम होता है आपके पास, BARC में टाइम कम होता है पर क्वेश्चन, क्योंकि जैसा कि आपको पैटर्न पता ही होगा, ठीक है। अगर नहीं पता हो तो आप पूछ लेना या सर्च कर लेना, मैं बता दूंगा, है ना।
एंड दूसरा जो मेन जो डिफरेंस होता है वो होता है कि क्वेश्चंस जो होते हैं Gate में आपको न्यू क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे ना, वहाँ पे नए क्वेश्चन भी बन के आते हैं। एंड BARC में क्या होता है, क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, Gate P P Y Q आ गया या E S C P Y Q आ गया, है ना, BARC एग्जाम है ना, Gate एग्जाम में ऐसा नहीं होगा। दूसरा डिफरेंस ये है। तो बेसिक डिफरेंस ध्यान रखिए, आप प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी आपको क्या करनी है उस पर ध्यान दीजिए। ये मत देखिए कि ये सर टफ होगा या ये उससे टफ होगा या नहीं होगा। देखो टफ होगा नहीं होगा वो तो आपको जब स्टार्ट करना है ना प्रिपरेशन तभी सोचना है कि मैं आ, मेरे लिए सूटेबल है या नहीं है। अगर आपने को लगता है कि सूटेबल है then फिर आ, ये चीज़ मैटर नहीं करती है ना। एक इसके अलावा एक और डाउट था, आ, क्या डाउट था, हाँ वो डाउट रिलेटेड था कि सर ये एग्ज़ाम स्लॉट बुकिंग करके कुछ दे रखा है इंपॉर्टेंट डेट्स में, ये क्या होगा? कुछ नहीं है, उसके बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगस्त के टाइम पे वो स्टार्ट होगा। उसमें होता क्या है कि आपके एग्ज़ाम्स के कुछ डेज डिसाइड करता है BARC, जैसे चार पाँच दिन लगातार, उनमें हर एक ब्रांच के लिए एक चार तीन चार शिफ्ट्स वो डिसाइड करता है। जैसे कि फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में Mechanical का हो रहा है, सेकंड शिफ्ट में Mechanical एंड EC का हो रहा है, ऐसे शिफ्ट्स होती है ना। तो आपको ऑप्शन देता है आप कौन से शिफ्ट में एग्ज़ाम देना चाहते हो, है ना, इतना ही है। उसके बारे में ये है जो भी आपको सूटेबल हो आप कर लो, उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि पहले टफ पेपर आएगा बाद में ईजी आएगा या ऐसा कोई पैटर्न नहीं है, है ना, वो रैंडम है। तो आप प्रिपरेशन पे ध्यान दीजिए। आपको लगता है ज़्यादा टाइम चाहिए, दो तीन दिन और टाइम चाहिए तो पीछे का शिफ्ट ले लेना। ध्यान रखना पीछे वाला जल्दी बढ़ेगा जैसा कि हर जगह होता है, तो इतना सा उसमें ध्यान देने की बात है। इसके अलावा मुझे नहीं लगता और कोई डाउट है। अगर फिर भी कोई रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस वीडियो को जितना हो सके मैंने छोटा रखने की कोशिश करी है, प्रिसाइजली ऊपर से चीज़ें बताई है। कोई भी डाउट रह जाता है आपका तो आप बता सकते हैं, ठीक है। Okay, bye bye and preparation करते रहिए, ठीक है। चलिए।